जैसा कि पिछले एपिसोड में हम देखते हैं कि बहुत दिनों के बाद ये लोग अपने स्कूल वापस आए होते हैं, लेकिन आने के बाद इन्हें अरेस्ट कर लिया जाता है, वो भी एक फेक मर्डर केस में, जो कि इन्होंने किया भी नहीं था। और वहाँ का जो जज होता है, वो भी उनसे ये क्राइम कॉन्फेस कराना चाहता है, जो इन्होंने किया ही नहीं था। और ये लोग जब फाइट बैक करने की कोशिश करते हैं तो वो बहुत ज़्यादा गुस्सा हो जाता है और कह रहा होता है कि हमने सारी इन्वेस्टिगेशन कर ली है और सारे स्टूडेंट टास्क के बाद तुरंत ही वापस लौट आए थे और तुम ही लोग बस नहीं आए थे। और वैसे भी तुम लोग के ऊपर शक सबसे ज़्यादा जाता है क्योंकि सारे लोगों ने तुम्हें ही देखा था कि तुम ही लोगों ने उसे मारा था। साथ ही साथ तुमने हमारे स्कूल के डिस्पल को भी मारा और यहाँ तक कि चिंगाई डायनेस्टी के प्रिंस को भी तुमने मारने की कोशिश की थी। क्यों? मैं बिल्कुल सही कह रहा हूँ ना? अब तुम इसके अलावा कुछ और भी कहना चाहोगे? क्योंकि हमारे पास बहुत सारे एविडेंस है। और फिर वो उन्हें सजा सुना देता है, जबकि इसने उनकी बात भी नहीं सुनी होती और कह रहा होता है, जैसा कि स्कूल का नियम है, हम तुम्हारे वेंस को तोड़ डालेंगे और फिर तुम्हें स्कूल से एक्सपेल करा देंगे। वो अपने साथियों को बुलाता है, कह रहा होता है, अगर ये लोग रेजिस्ट करने की कोशिश करें तो इन्हें जान से ही मार सकते हैं। उसके साथ ही बाहर तो आते हैं, लेकिन जब याओ अपनी पावर दिखाता है तो वो सारे साथी भाग गए होते हैं। याओ ने अपना हथियार निकाल लिया होता है और कह रहा होता है, तुम तुम इस कोर्ट के एल्डर बिल्कुल भी नहीं हो सकते हो, क्योंकि मुझे पता है तुम ये अपने पर्सनल काम के लिए कर रहे हो, तुम्हें हमसे अपना पर्सनल रिवेंज चाहिए, इसलिए तुम ये सब कर रहे हो। फिर वो एल्डर अपना मास्क हटाता है और हमें दिखाया जाता है, ये होता है स्कूल का सबसे बेकार और वाहियात एल्डर, जिसकी स्कूल में कोई इज्जत नहीं रहती है क्योंकि ये बहुत ज़्यादा बुरा होता है। और ये कह रहा होता है कि मेरे पास और कोई रास्ता नहीं बचा है, मुझे तुम लोगों को मारना ही पड़ेगा। याओ कहता है, तुम तो वही हो, तुम उस दिन भी मुझे मारना चाहते थे लेकिन तुम मार नहीं पाए थे, इसलिए ये सब कर रहे हो। तभी पीछे से एक बंदा याओ पे हमला करने के लिए आता है, मगर चैंग उसे खत्म कर डालता है वहीं पर। चैंग कह रहा होता है कि मुझे बहुत गुस्सा आ रहा है, मैं ये काम बहुत पहले से करना चाहता था, लेकिन अब अब इन्होंने हद पार कर दी है, मैं इनमें से किसी को भी नहीं छोड़ने वाला हूँ। याओ एल्डर की तरफ आगे बढ़ता है और कह रहा होता है, तुमने अपनी अथॉरिटी का गलत इस्तेमाल किया है, मैं तुम्हें मार दूंगा आज, भले ही आज मुझे स्कूल से बाहर क्यों ना निकाल दिया जाए, लेकिन फिर भी मैं तुम्हें नहीं छोड़ने वाला हूँ। वो हंस रहा होता है और कह रहा होता है, तुमने पहले ही एक ऑफिसर को मार दिया है और मेरे लिए तो ये बहुत अच्छी बात रहेगी, आज तुम्हें मैं किसी भी तरीके से स्कूल से बाहर ही निकाल दूंगा। फिर एल्डर उस पर हमला करने के लिए आता है और कह रहा होता है, तुम्हें मारने के बाद वो फायर मंकी मेरा हो जाएगा। याओ भी अपने हथियार के साथ हमला करने के लिए आता है और कहता है, तुम बहुत बेशर्म हो। यहाँ पर वो अपनी सुपर स्टाइल यानी वही फ्लेम वाली टेक्निक का इस्तेमाल करने जा रहा था। जैसे उन दोनों का हमला टकराता है, याओ तुरंत ही पीछे हट जाता है, उसे बहुत जोर की लगी होती है, ये बहुत ताकतवर होता है। फिर ये दोनों इस पर हमला करने के लिए आते हैं, लेकिन ये दोनों भी टिक नहीं पाते हैं क्योंकि ये होता है एक बहुत ही हाई लेवल का एल्डर और कह रहा होता है, तुम लोग लो लेवल के हो, भले ही तुम लोग किंग में क्यों नहीं पहुंच गए हो, जनरल में क्यों ना हो, लेकिन तुम लोग लो लेवल के हो, तुम लोग मेरा कुछ भी नहीं बिगाड़ सकते हो। अब मैं तुम तीनों को नहीं छोड़ने वाला हूँ, आज तुम तीनों की मौत मेरे हाथों लिखी है। लेकिन तब तक हमारा बंदर उन्हें बचाने के लिए आ चुका होता है और वो उस बंदर के फायर अटैक से बच गए होते हैं और कह रहे होते, तुम बंदर कहीं के, तुम्हारी इतनी हिम्मत, अब मैं तुम्हें भी नहीं छोड़ूंगा। लेकिन तब तक याओ भी आ चुका होता है अपना सुपर फ्लेम हमले के साथ, लेकिन उसका वो हमला भी कुछ काम नहीं कर पाता है क्योंकि इसका शील्ड बहुत ही ज्यादा मजबूत होता है। याओ फिर से पीछे हट जाता है और सोच रहा था, इस अटैक से तो एक टॉप लेवल जनरल भी मारा जा सकता है, लेकिन ये इसे चोट क्यों नहीं पहुँची? क्या ये किंग लेवल से भी ऊपर का है? वो एल्डर अपनी पावर बढ़ा रहा होता है और कह रहा होता है, बंदर कहीं के, तुमने मुझे चोट पहुँचाने की कोशिश की, मैं तुम्हें मार दूँगा। अब कोई नहीं बचने वाला है यहाँ से। वो अपना ताकतवर हमला करने वाला होता है, लेकिन तब तक साइड से उस पर कोई हमला कर देता है। वो कहता है, आखिर ये यहाँ पे क्या कर रही है? हम देखते हैं ये टीचर सीतू होती है और कह रही होती, तुम कौन हो और तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मेरे स्टूडेंट्स के ऊपर इलीगल पनिशमेंट लगाने की? ये कहता है कि मैं यहाँ का एल्डर हूँ और इन लोगों ने हमारे स्कूल के स्टूडेंट को मारा है, इसलिए मैं इन्हें पनिश कर रहा हूँ। और तुम होती कौन हो मेरे पनिशमेंट के बीच में आने की हिम्मत दिखा रही हो? मगर वो एल्डर तो टीचर ही के ऊपर हमला करने आ रहा होता है। टीचर कहती है कि हट जाओ यहाँ से, क्या तुम अभी भी ये दिखाने वाले हो कि तुम कोर्ट के एल्डर हो? तुम कुछ भी नहीं हो, तुम्हारा बस कुछ छोटा मोटा सा बिजनेस है जो मेरे ग्रैंडपा तुम्हें देते हैं, और तुम्हारी इतनी हिम्मत कि तुम ये प्रिटेंड कर रहे हो कि तुम सबसे महान हो। एल्डर को ऐसा लग रहा था कि वो टीचर सीतू को बड़े आराम से हरा सकता है, लेकिन टीचर सीतू जब हमला करना शुरू करती है ना, तब उसके छक्के छूट चुके होते हैं और वो कहता है, इनिटेट युआन लेवल, आखिर ऐसा कैसे हो सकता है, ये इतने हाई लेवल में कैसे जा सकती है? एल्डर अचानक से रुक जाता है और कह रहा होता है, ठीक है, अभी मैं कोर्ट का एल्डर होने का एक्टिंग कर रहा था, लेकिन तुम हमारे बीच में पड़ गई, जो कि कोर्ट के अफेयर्स के बिल्कुल खिलाफ है। मैं इसकी रिपोर्ट जाकर सीधा हेडमास्टर को करूंगा और फिर देखता हूं कि वो क्या डिसीजन लेते हैं। और ये कहने के बाद वो चुपचाप वहां से चला जाता है। टीचर भी उस पर हमला नहीं करती है और ना ही उसके बाद वो टीचर को कुछ कहता है। टीचर तुरंत ही याओ के पास आती है, जिसकी हालत खराब थी। कह रही होती है, तुम ठीक तो हो ना? याओ कहता है, मैं बिल्कुल ठीक हूँ, लेकिन जाओ उन दोनों की मदद करो, उनकी हालत बहुत ज़्यादा खराब है। अगले सीन में हमें मास्टरमाइंड्स को दिखाया जाता है। जो हरा वाला होता है वो कह रहा होता है, अब तो उनका भरता बन ही गया होगा, क्योंकि अब उन तीनों को कोई भी नहीं बचा सकता है। फेक केस में हमने उसे फंसा दिया है। जो दूसरा वाला होता है वो कह रहा होता है, लेकिन उन तीनों के मास्टर्स, उनसे डील करना बहुत ज़्यादा मुश्किल होगा। वो हरा वाला कहता है, ना तुम चिंता मत करो, अभी तक तो वो लोग आधे मर भी चुके होंगे और फिर कोई उन्हें बचाने के लिए नहीं आने वाला है। ब्लू वाला हंस रहा होता है, इसी का नाम तो मिंग था। ये कहता है कि फाइनली वो वक्त आ ही गया। तब तक हमें उस बंदे को दिखाया जाता है जो कि हेड होता है लॉ वाला का। वो दौड़ते दौड़ते आता है और कहता है, बहुत बुरा हुआ, सीतू वहां पर आ गई और उसने उन तीनों को बचा लिया, वो तीनों अब बिल्कुल सेफ और सुरक्षित हैं। उस बात को सुनकर तो उन तीनों का बहुत जोर से पारा गर्म हो जाता है। अगले सीन में हमें दिखाया जाता है कि याओ अपने आप को रिकवर कर रहा होता है। टीचर, वो कहता है, टीचर आप यहाँ पर क्या कर रही हैं? लेकिन टीचर उसके ऊपर तलवार तान देती है और कह रही होती है, मुझे तुमसे कुछ सवाल पूछने हैं, क्या तुमने चेन को मारा है? वो कहता है, नहीं हमने नहीं मारा है, ना ही मैंने मारा है, उसकी डेथ का रिस्पॉन्सिबल कोई और है। टीचर कहती है, लेकिन सारे इशारे तुम तीनों की तरफ ही जा रहे हैं, क्योंकि तुम तीनों बहुत लंबे वक्त के बाद वापस आए हो और साथ ही साथ तुमने चिंग डायनेस्टी के प्रिंस को भी घायल कर दिया था, तो इसलिए सबको ऐसा लग रहा है कि तुम्ही ने चैन को मारा होगा। फिर थोड़ी देर के बाद हम देखते हैं कि याओ और टीचर आराम से बैठे बैठते हैं और फिर याओ टीचर को सारी बात बता चुका होता है कि देखिए ऐसे ऐसे हुआ था। याओ ये भी कह रहा होता है कि उसे शक है कि मिंग यानी ब्लू बाल ने ही कुछ किया होगा, इसके पीछे जरूर उसी का हाथ होगा। मगर टीचर उदास होती है, वो कह रही होती है कि इस बार का तुम्हारा मिशन तुम फेल हो चुके हो, क्योंकि 20 से भी ज्यादा लोग मारे जा चुके हैं और जो लोग जिंदा बच गए थे तुम्हारी वजह से, जैसा कि तुम्हारा कहना है, वो लोग अब तुम्हारे खिलाफ हो चुके हैं। याओ कहता है कि मुझे इससे कोई फर्क नहीं पड़ता है, मैं अब अपने आप को और सफर बिल्कुल भी नहीं होने दूंगा, मैं गलत नहीं हूं, मैं बिल्कुल सही हूं, कोई मेरे साथ कुछ गलत नहीं कर सकता है। टीचर कहती हाँ मुझे पता है कि तुम गलत नहीं हो, लेकिन डिप्टी हेड मास्टर और साथ ही साथ एल्डर वो सभी तुम लोगों के पीछे पड़े हुए हैं। मैं उन्हें मनाने की पूरी कोशिश कर रही हूँ और ये भी बताने की तुम इनोसेंट हो, तुमने कुछ नहीं किया। याओ कहता है, टीचर, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, कम से कम आपको तुम मेरे ऊपर पूरा भरोसा है कि मैंने कुछ नहीं किया है। टीचर मुस्कुराती है और कह रही होती है, देखो, अभी कुछ दिन तक बाहर तो घूमने के लिए बिल्कुल भी मत निकलना, क्योंकि सभी लोगों की नज़रें तुम ही तीनों के ऊपर होने वाली है तो तुम लोग थोड़ा संभल के रहना। अगर कुछ न्यूज़ मिलती है तो मैं तुम लोगों को बता दूँगी। ये कहने के बाद वो वहाँ से जाने लगती है। या वो सोच रहा होता है कि इससे मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता, भले ही बाकी लोग मेरे बारे में क्या सोचे या फिर मुझ पर भरोसा ना करे, लेकिन टीचर मुझ पर भरोसा करती है और मेरे दोस्त चैन को जिसने ही मारा है, मैं उसे बिल्कुल नहीं छोड़ने वाला हूँ। टीचर चली जाती है, वो दरवाज़ा बंद कर रहा था और सोच रहा था कि मुझे उसका बदला लेना ही पड़ेगा। बहुत सारी चीज़ें पहले से बदल चुकी है, चैन भी अब नहीं रहा है, लेकिन चीज़ें और भी ज़्यादा डिफरेंट हो चुकी है। अगर मैं जल्द से जल्द युवान किंग लेवल तक नहीं पहुंचा तो तब तक कोई और भी वहां पर आ चुका होता है। वो दो देख के हैरान हो गया होता है क्योंकि वहां पर प्रिंसेस आ चुकी होती है। वो कहता है, ओ प्रिंसेस, आप यहाँ पर आइए आइए, मेरा ये घर बहुत ही भाग्यशाली है जो आपके प्यारे प्यारे कदम यहाँ पर पड़े। प्रिंसेस कह रही होती है, क्या उन्होंने तुम्हें टॉर्चर नहीं किया कोर्ट में, मारा वारा नहीं? उसके बाद वो दोनों बैठ जाते हैं। याओ कहता है कि मैं बस अपने आप को हील ही कर रहा था, लेकिन क्या आपको मुझसे डर नहीं लगता है वही मिसअंडरस्टैंडिंग की वजह से जो लोगों ने हमारे बीच में फैला दी है कि हम लोग अब रेबल्स बन चुके हैं? वो कहती है कि आखिर मुझे तुमसे डर क्यों लगेगा, तुम कोई बुरे इंसान बिल्कुल भी नहीं हो और मुझे यकीन है कि तुमने ये कुछ भी नहीं किया होगा। याओ अब पूरा फूल गया होता है कि प्रिंसेस उसकी तारीफ कर रही है और कह रहा होता है, हाँ एक बार मैं अपनी इंजरीज को क्योर कर लूँ, उसके बाद मैं उसे जरूर सजा दूंगा जो हमें फंसाने की कोशिश कर रहा है। प्रिंसेस अजीब सा चेहरा है ऐसा बना के कह रही होती है, अगर मैं तुम्हारा नाम इसमें से हटा दूं तो तुम इसके बदले में मुझे क्या दे सकते हो? वो कहता है, सीरियसली? प्रिंसेस कहती है, क्या तुम्हें मुझ पर भरोसा नहीं है? वो कहता है, नहीं नहीं नहीं, अगर आप मेरा नाम हटा देती हैं तो आप मेरे ऊपर बहुत बड़ा फेवर करेंगी। प्रिंसेस कहती है कि तुम्हें बस मेरी एक इच्छा को ही पूरी करनी है और फिर मैं तुम्हारा नाम हटा दूंगी उस लिस्ट में से कि तुम रेबल हो और तुम्हारे साथियों का भी। याओ खुश था और कह रहा होता है, आप जो भी कहेंगी मैं उसे मानने के लिए तैयार हूँ, भले वो कुछ भी हो। वो कहती है कि मैं चाहती हूँ कि तुम ऑफिशियल बन जाओ। वो कहता है, क्या? वो कहती है कि मैं चाहती हूँ कि तुम ऑफिशियल बन जाओ और मेरे भाई को राजगद्दी दिलवाने में उसकी मदद करो। अब जिन्हें समझ नहीं आया मैं बता देना चाहता हूँ, देखिए अभी ये एक नॉर्मल सा आदमी है जिसके पास कोई जॉब नहीं है, लेकिन अगर ये ऑफिशियल बन जाता है यानी मिलिट्री में जाकर किसी ऑफिशियल पोस्ट पे चला जाता है तो ये इसकी भाई की मदद कर सकता है कि इसके भाई को राजगद्दी मिल जाए, समझे? मतलब ऑफिसर बनने के लिए कह रही है। याओ एकदम चौंक चुका होता है और कह रहा होता है, क्या ये सचमुच पॉसिबल भी है? प्रिंसेस कहती है, हाँ ये पॉसिबल है, मैं मजाक नहीं कर रही हूँ। याओ कहता है, ठीक है आप मजाक नहीं कर रही है वो सब तो ठीक है, लेकिन मुझे इस बात का डर है कि कहीं मैं इस पोजीशन में रहकर भी आप लोग की मदद नहीं कर पाया तो, या फिर मैं इस पोजीशन के लिए सुटेबल पर्सन बिल्कुल भी नहीं हूँ। वो कहती है कि मुझे पक्का यकीन है तुम्हारी एबिलिटी के साथ तुम जल्द ही इस पोजीशन को संभाल लोगे। प्रिंसेस कहती है, जब तक तुम मुझसे वादा करते हो कि तुम ऑफिशियल बनने के लिए तैयार हो, मैं तुम्हें एक कमांडर या फिर जनरल की पोस्ट सीधे दिलवा सकती हूँ ताकि तुम मेरे भाई की मदद कर सको। और वैसे भी तुमने एक युवान जनरल को तो पहले भी हराया है और तुम्हारा टैलेंट ही इसके लिए काफी है, तुम अगले युवान तुम अगले याओ, तुम अगले जनरल लॉन्ग बन सकते हो। तुम्हें पता है ना जनरल लॉन्ग कितना ज़्यादा खतरनाक है, और यहाँ तक कि तुम्हारे पास तो युवान सीकिंग स्किल्स भी है। याओ भी सोच रहा था कि हाँ ये हमारे लिए भी एक अच्छा ऑप्शन हो सकता है, क्योंकि ग्रैंडपा ने भी अपनी पोस्ट से अब रिजाइन कर दिए हैं और वो भी अब मिलिट्री ऑफिशियल नहीं रहे। तो अगर मैं लॉन्ग फैमिली की तरफ से चला जाता हूँ एक अच्छे से पोस्ट पर, तो ये मेरे लिए बहुत अच्छी बात रहेगी और साथ ही साथ हमारी फैमिली भी वापस से पावर में आ जाएगी। याओ कहता है आपका ऑफर तो बहुत ज़्यादा अच्छा है, लेकिन मुझे एक बात का डर लग रहा है कि मैं आपकी ज़्यादा मदद नहीं कर पाऊंगा योर हाइनेस। वो कहती है इसके बारे में तुम ज़्यादा चिंता मत करो, क्योंकि तुम्हें बस जो जो हम लोग टास्क देंगे तुम्हें वो सब करना है, थोड़ा बहुत तुम्हें वो सब काम करना पड़ेगा और फिर जो बेसिक से रूल्स है वो सब निभाने पड़ेंगे, बाकी सब हम लोग देख लेंगे, उसके आगे की चिंता तुम्हें नहीं करनी है। याओ कहता है मुझे इसे सोचने के लिए कुछ वक्त चाहिए, कुछ दिन मिल सकते हैं। वो कहती है ठीक है तुम्हारे पास दो दिन है, क्योंकि दो दिन के बाद कोर्ट के एल्डर वापस आने वाले हैं, तुम्हें दो दिन के अंदर फैसला करना होगा कि तुम्हें आखिर करना क्या है। और जाते जाते प्रिंसेस उसे ये भी कहने कहते चली जाती है कि अगर कोर्ट ने अपना फैसला सुनाया तो कोई भी उसे नहीं बचा पाएगा। अब इधर याओ दुविधा में पड़ चुका होता है, अगर ये मिलिट्री ऑफिसर बन जाता है तो ये एक कमांडर या फिर जनरल बनेगा और ग्रैंडपा की तरह अपना ऊंचा पोस्ट हासिल कर सकता है और लॉन्ग फैमिली को बचा भी सकता है। यानी बहुत सारे इसके पास ऑप्शन खुले हुए हैं, लेकिन बहुत दुविधा में पड़ चुका है क्योंकि एक तरफ भी अलग चीज़ होने वाली है। तो आपको क्या लगता है कि ये क्या करेगा? ठीक है गाइस, कमेंट करके बता देना। फिर मिलते हैं आप सभी से नेक्स्ट एपिसोड में, तब तक के लिए।